हेलो दोस्तों, बहुत दिनों से हमने अपने देश इंडिया के बारे में बात नहीं की है इंडिया में ऐसी बहुत सी इंट्रेस्टिंग बाते हैं जो इसे दुनिया के सभी देशों से अलग बनाती है दुनिया का साथ हुआ सबसे बड़ा देश इंडिया कई माइनों में दुनिया से बहुत जादा अलग है वैसे तो मैंने इंडिया के बारे में फैक्ट से रिलेटेड बहुत सी वीडियोस बनाई है जिनें आप उपर कार्ड पर या फिर डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक पर क्लिक करके देख भी सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इंडिया से रिलेटेड दस ऐसे फैक्ट्स जो इसे दुनिया से एकदम अलग बनाते हैं हेलो दोस्तों मैं मुहमत काशिफ आप देख रहे हैं अलफा फैक्ट्स आए जानते हैं दस बाते हैं कि इंडिया है दुनिया से अलग नमबर टिन यूएसवी यानि यूनिवर्सल सीरियल बस जो कि आज के सबसे इंपोर्टन्ट इंवेंशन्स में से एक है इसका इंवेंशन इंडियान अमेरिकन कम्प्यूटर आर्किटेक्ट आजयवी भट ने किया था आज दुनिया भर के कम्प्यूटर गैजेट्स में यूएसबी का बहुत ज़ादा यूज किया जा रहा है और ये काफी इंपोर्टन्ट लिए नमबर नाइन शेर लॉक और डॉक्टर स्ट्रेंज के रोल के लिए दुनिया भर में काफी फेमस एक्टर बेनेडिक्ट कमबरबैच ने इंडिया में एक साल बिताया था और दारजिलिंग के एक स्कूल में वो स्टुडेंट्स को इंगलिश पढ़ाते थे काफी लखी स्टुडेंट रहे होंगे जिन्हें डॉक्टर स्ट्रेंज ने इंगलिश पढ़ाई शैंपू का विश्कार इंडिया में हुआ था हाला कि तब वो आज की तरह केमिकल्स का नहीं बना होता था बलकि बहुत सी नेचुरल जड़ी बूटियों से बनता था शैंपू वर्ड भी सास्कृत के चंपू से लिया गया है जिसका मतलब होता है मसाज करना इन्डिया के फर्ष्ट प्रेसिडेंट सबसे जाधा टाइम तक इंडिया के प्रेसिडेंट रहने का रिकॉर्ड भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के ही नाम है इन्होंने अपनी पूरी सैलरी लेने से मना कर दिया था वो केवल अपनी सैलरी का 50% हिस्सा ही लेते थे क्योंकि उन्होंने कहा था कि इतनी जाधा सैलरी की उन्हें कोई जरूरत नहीं और अपने 12 साल के कारेकाल के दौरान रिटार होने से पहले वो अपनी सैलरी का केवल 25 परसंट ही लेने लगे थे अगर आपको आम खाना पसंद है और आप इंडिया में रहते हैं तो आप बहुत लगी है क्योंकि इंडिया दुनिया में सबसे जादा आम पैदा करने वाला देश है लेकिन सबसे जादा आम खाने वाला देश भी इंडिया ही है इंडिया का राश्ट्रिय फल भी आम ही है यहाँ पर आम की सैकडों प्रजातियां पाई जाती है नमबर 5 आपको आम तो पसंद है लेकिन किज आपको अंडिया की एक और बहुत ही popular dish समोसा पसंद है ये पूरे अंडिया में काफी जादा popular है साथ ही दुनिया भर में लोग इन्हे इतना जादा पसंद करते हैं लेकिन समोसा एक इंडियान dish नहीं है बलकि इसकी शुरुवात मध्य एशिया में हुई थी और जब ये इंडिया आया तो ये बेहत पॉपुलर हो गया दुनिया में सबसे ज़ादा वेजिटेरियन लोग इंडिया में ही है यहाँ पर जितने वेजिटेरियन लोग है उतने किसी भी देश में नहीं है लगभग 20-40% इंडिया लोग पूरी तरीके से शाकाहारी होते हैं इस हिसाब से ये दुनिया का सबसे बड़ा शाकाहारी देश है इसलिए मुंबाई को सपनों का शहर भी कहा जाता है बॉलिवुड की मुवीज आजकल दुनिया भर में काफी जादा पॉपलर होती जा रही है इन्हें चाइना जापान जैसे देशों में भी काफी पसंद किया जा रहा है दोस्तों कि आपको पता है कि दुनिया के सबसे बड़ा यूटीब चैनल कौन सा है वो चैनल है प्यूडी पाई लेकिन एक और चैनल है T-Series जो की इंडियन यूटीब चैनल है अगर आप इस वीडियो को सितमबर 2018 में देख रहे हैं तो T-Series इस वक्त दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा यूटीब चैनल है और अगर आप इस वीडियो को दिसमबर 2018 में या इससे भी आगे के टाइम में देख रहे हैं तो T-Series जो की इंडियन चैनल है दुनिया का सबसे बड़ा यूटीब चैनल बन चुका है सिप्टमबर 2018 में T-Series के सबस्क्राइबर्स 6 करोड से भी जादा हैं और नवंबर 2018 तक ये दुनिया के सबसे बड़े यूटीब चैनल प्यूटीपाई को भी पिछाड़ देगा दुनिया की सबसे बड़ी डॉक्टर्स की फैमली दोस्तों आपने सुना होगा कि किसी फैमली में एक, दो या तीन लोग डॉक्टर होते हैं पर इंडिया में डॉक्टर्स की एक बहुत बड़ी फैमली है जैपूर की इस फैमली में 31 डॉक्टर्स हैं जिन में फिजीशियंस, ENT स्पेशिलिस्ट, नियूरोलोजिस्ट, सर्जंस, पाइथोलोजिस्ट और भी बहुत सी तरीके डॉक्टर्स हैं इसका मतलब यह कि अगर इंके घर के आसपास कोई बीमार होता होगा तो उसे हॉस्पिटल ले जाने के बज़ाए इस फैमली के घर ले जाना ज़्यादा सही है क्योंकि यह फैमली नहीं पूरा का पूरा हॉस्पिटल है तो दोस्तों यह थी इंडिया के बारे में 10 ऐसी बातें जो इंडिया को दुनिया भर से एकदम अलग बनाती है आपको यह वीडियो कैसी लेगी कमेंट में में जरूर बताइएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजे अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी